Hi guys, welcome to our YouTube channel The Real Investment. Affle India stock के अंदर हमें अपर सर्किट लगते हुए देखने को मिल रहा है और साथ ही साथ affle India stock के अंदर पिछले अगर कुछ दिन की बात की जाए तो स्टॉक के अंदर काफ़ी अप डाउन भरी सिचुएशन हमें चलते हुए देखने को मिल रही थी। और affle India का अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो आपको उसके अंदर भी थोड़ा कन्फ्यूजन क्रिएट होते हुए देखने को मिल रहा है। तो ऐसे तौर पर affle India stock के साथ आपको क्या करना चाहिए, क्या एक राइट डिसीजन रहेगा, इसमें से आप बाय सेल होल्ड क्या करें, ये राइट डिसीजन आप ले सकेंगे ये वीडियो देखने के बाद। तो वीडियो को पूरी बातें आप ध्यान से सुनिएगा और आप एक राइट डिसीजन लीजिएगा। सबसे पहले आपको मैं Upper Circuit के बारे में बताना चाहूँगी। जैसे कि Upper Circuit ये तब होता है जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा बायर्स अवेलेबल हो जाते हैं, तब ये सिचुएशन में स्टॉक के अंदर बायर्स जब ज़्यादा होते हैं तब स्टॉक के अंदर Upper Circuit हमें लगते हुए देखने मिलता है। और Upper Circuit तब तक नहीं टूटता है जब तक स्टॉक के अंदर कोई बिकवाली करने के लिए तैयार नहीं हो जाता। अब अक्सर लोग क्या करते हैं कि जब Upper Circuit stock के अंदर लगता है तो इसके अंदर से बहुत से लोग प्रॉफिट बुकिंग करना चाहते हैं, क्योंकि स्टॉक अपने हाई पोजीशन पर होता है और बाद में स्टॉक के अंदर बहुत ज़्यादा लेवल पर यहाँ पर गिरावट होते हुए देखने मिलती है और स्टॉक के अंदर Upper Circuit लगना यानी कि लोअर सर्किट के यहाँ पर आगाज़ होते हुए हमें देखने मिलता है और कुछ टाइम पीरियड के बाद स्टॉक के अंदर हमें लोअर सर्किट भी लगते हुए देखने को मिलता है। अब ये बातें मैं आपसे ऐसी क्यों कह रही हूँ, जो दूसरे भी स्टॉक है आपने कभी उन जैसे कि एच यू एल स्टॉक हो जाए या कोई भी ऐसे दूसरे स्टॉक ले सकते हैं आप जो कि यहाँ पर क्वालिटी वाइज काफ़ी अच्छे हो, उनके अंदर हमें Upper Circuit या लोअर सर्किट लगते हुए क्यों नहीं दिखने को मिलता है, क्योंकि वो स्टॉक के अंदर एक कैपेबिलिटी होती है, जो एबिलिटी होती है स्टॉक के अंदर एक पोजीशन होती है, वो हमें देखने मिलती है। और ऐसे स्टॉक के अंदर आप देख सकते हैं affle India stock के अंदर पहले भी Upper Circuit लगा था, फिर स्टॉक यहाँ पर डाउन भी चला गया था, ट्वेंटी परसेंट का भी Upper Circuit लग चुका है स्टॉक के अंदर। तो ऐसे सिचुएशन में इन्वेस्टर्स काफ़ी तौर पर यहाँ पर कंफ्यूज होते हुए देखने को मिलते हैं। तो इस लेवल पर जो इसके अंदर काफ़ी लंबे समय से यहाँ पर टिके हुए हैं और यहाँ पर अच्छा खासा प्रॉफिट में है, वो अपनी यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। जो यहाँ पर हाल ही में यहाँ पर इन्वेस्ट कर कर बैठे हैं और काफ़ी ज़्यादा इनके विजन स्टॉक के रिलेटेड देखने मिलते हैं, वो अपनी होल्डिंग यहाँ पर बनाए रख सकते हैं। जो यहाँ पर फ्रेश बाइंग के बारे में सोच रहे हैं उनके बारे में कहना चाहूँगी कि फ्रेश बाइंग के लिए जैसे अभी सिचुएशन जैसे कि Upper Circuit की है, यानी कि स्टॉक यहाँ पर हाई पोजीशन पे देखने मिल रहा है, तो अगर आप इतने हाई प्राइस पे लेंगे तो उतने लेवल का आपको प्रॉफिट होते हुए देखने को नहीं मिलेगा। जब स्टॉक के अंदर करेक्शन देखने मिलता है, जब स्टॉक के अंदर काफ़ी नीचे यानी कि गिरावट होती है, जब इन्वेस्टर्स प्रेशर्स में आ जाते हैं, तब आप इसके अंदर अगर राइट डिसीजन लेंगे और एंट्री लेंगे तो अब तब आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। अब नेक्स्ट लेवल पर आपको यहाँ पर सबसे पहले मैं इसके फंडामेंटल्स बताना चाहूँगी, क्योंकि कोई भी कंपनी के अंदर Upper Circuit, लोअर सर्किट या यहाँ पर अपॉर्चुनिटी आपको बाइंग की देखने को मिल रही है, लेकिन उसका फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग होना बहुत ही ज़रूरी है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी यहाँ पर डेप्ट फ्री देखने को मिल रही है, आर ओ ई और आर ओ सी दोनों भी यहाँ पर काफ़ी ज़बरदस्त लेवल का है। मैं बार बार आपको बता दे रही हूँ, आर ओ ई और आर ओ सी ट्वेंटी के ऊपर यानी कि बहुत ही अच्छी बात मानी जाती है।
स्टॉक की सेल्स ग्रोथ भी अच्छी है, स्टॉक के अंदर प्रॉफिट ग्रोथ भी अच्छी है और यहाँ पर खुद प्रमोटर्स पास भी आप देख सकते हैं सिक्सटी परसेंटेज के करीब करीब का स्टेक हमें देखने को मिलता है। कंपनी के पास कैश भी अच्छा खासा अवेलेबल है। सिर्फ और सिर्फ स्टॉक यहाँ पर आप देख सकते हैं डिविडेंड यील्ड के मामले में थोड़ा सा यहाँ पर कमज़ोर हमें देखने मिलता है। और जहाँ तक कि फ्रेश बाइंग के बारे में जो सोच रहे हैं उनकी यहाँ पर एक बात क्लियर कर देना चाहूँगी, स्टॉक का पी देख सकते हैं three hundred thirty three point thirty four का देखने मिल रहा है, यानी कि प्राइस अर्निंग स्टॉक की काफ़ी हाई चल रही है। तो यहाँ पर फ्रेश बाइंग के बारे में बिल्कुल भी सोचिएगा मत। आप यहाँ पर बात कर लेते हैं वॉल्यूम के बारे में। अगर वॉल्यूम डिपेंड करता है कि स्टॉक के अंदर Upper Circuit लगे या ना लगे, तो Upper Circuit तो आपको कल ही लगते हुए देखने को मिलना था, क्योंकि स्टॉक के अंदर वन लैक्स के करीब करीब का वॉल्यूम हमें देखने को मिला था। लेकिन ऐसी सिचुएशन नहीं होती है। ये कुछ ऐसे मोमेंटम होते हैं जब स्टॉक के अंदर बायर्स रिसेंटली एकदम अट्रैक्टेड हो जाते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा बाइंग स्टॉक के अंदर हो जाती है, एक लेवल के ऊपर जब स्टॉक के अंदर बाइंग चली जाती है तब उस स्टॉक के अंदर यहाँ पर Upper Circuit लगते हुए हमें देखने को मिलता है। तो अगर हम वॉल्यूम की बात की जाए तो आज हमें सिक्सटी सिक्स थाउजेंड के करीब का वॉल्यूम देखने मिला। वन मंथ पहले स्टॉक का वॉल्यूम एटी फोर थाउजेंड था और वन वीक पहले सिक्सटी फोर थाउजेंड के करीब करीब का, और कल के दिन अगर बात की जाए तो वन लैक्स करीब करीब का स्टॉक का वॉल्यूम था। आप स्टॉक के बारे में एक और एक बात बताना चाहूँगी, जब स्टॉक के अंदर ऐसी वोलेटिलिटी सिचुएशन बनते हुए देखने मिलती है, बार बार Upper Circuit, बार बार लोअर सर्किट, जब सिचुएशन ऐसी बनती है तब स्टॉक को यहाँ पर सेबी के अंडर चला जाता है कि वहाँ पर कोई ऑपरेटर्स तो एक्टिव नहीं है, क्योंकि ऑपरेटर्स के एक्टिव होने के चांसेस यहाँ पर कई गुना ज़्यादा बढ़ जाते हैं। जब ऐसी सिचुएशन क्रिएट होती है ऑपरेटर सब हैंडल करते हैं और यहाँ पर जो रिटेल इन्वेस्टर्स होते हैं वो यहाँ पर फंसते हुए हमें देखने मिलते हैं, क्योंकि वो एक राइट डिसीजन ले लेते हैं कब स्टॉक को भगाना है, कब स्टॉक को नीचे गिराना है, और वो क्या कर लेते हैं इसका फ़ायदा उठा लेते हैं और फंस जाते हैं सिर्फ और सिर्फ रिटेल इन्वेस्टर। तो इसके रिलेटेड यहाँ पर स्टॉक एस एम लिस्ट के अंदर हमें देखने मिल रहा है। एस एम लिस्ट के अंदर होना कोई बुरी बात नहीं है, ये हमारे सेफ्टी के लिए होता है। यहाँ पर सेबी पूरे तरीके से जांच कर कर बाद में इसे एस एम लिस्ट से बाहर भी कर देती है। तो फिलहाल स्टॉक एस एम लिस्ट के अंदर देखने को मिल रहा है। जो यहाँ पर फ्रेश बाइंग के बारे में सोच रहे हैं उनके लिए ये बात काफ़ी ज़्यादा मायने रखती होगी। नेक्स्ट बताना चाहूँगी करंट प्राइस यहाँ पर मोर देन इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं है। साथ ही साथ आप यहाँ पर देख सकते हैं डिविडेंड रिटर्न के मामले में जैसे मैंने बता दिया डिविडेंड इसका जीरो परसेंट देखने मिल रहा है, लेकिन एफडी से ज़्यादा रिटर्न स्टॉक यहाँ पर प्रोवाइड करते हुए देखने मिलता है। आप इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। फॉरेन इन्वेस्टर्स अपना स्टेक बढ़ा रहे हैं, seventeen point twenty eight percent से इनका स्टेक बढ़कर eighteen point twenty five percent हो चुका है। नंबर ऑफ म्यूचुअल फंड्स के अंदर कोई भी चेंजेस नहीं है। म्यूचुअल फंड्स ने अपनी होल्डिंग कम कर दिया और खुद प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग यहाँ पर कम की है। तो कोई तो ऐसी बात होगी जिसके चलते खुद प्रमोटर अपना स्टेक कम कर रहे हैं। तो ये बात आपको समझ के चलनी चाहिए क्योंकि प्रमोटर्स का स्टेक यहाँ पर कम हो रहा है। हालांकि स्टॉक के अंदर आज देख सकते हैं sixty seven point zero two percentage की डिलीवरी उठाई जा रही है और इसी के चलते स्टॉक के अंदर Upper Circuit लगते हुए देखने को मिला। लेकिन यहाँ पर अभी काफ़ी ज़्यादा अलर्ट मोमेंटम आ चुका है affle India stock के रिलेटेड, तो आपको यहाँ पर एक राइट डिसीजन लेना बहुत ही ज़रूरी है। जैसे कि मैंने आपसे स्टार्टिंग में ही डिस्कस कर लिया बाय सेल होल्ड के बारे में कि आपको यहाँ पर क्या करना चाहिए। और यहाँ पर फॉरकास्ट रेटिंग भी देख सकते हैं, फिफ्टी परसेंट यहाँ पर बाइंग देखने को मिल रही है, सिर्फ हमें फिफ्टीन परसेंट की बाइंग देखने को मिल रही है, यानी कि आधे लोग ऐसे भी होंगे कि ये स्टॉक से एग्जिट करना भी चाहेंगे। तो I hope so ये सारी बातें आप समझ चुके होंगे, एस एम लिस्ट क्या है, शेयर होल्डिंग पैटर्न का कितना इंपैक्ट होता है, खुद प्रमोटर्स क्या कर रहे हैं, तो आप भी एक राइट डिसीजन लेंगे। So thank you so much.